इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है. हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते. किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले. अगर आप इस विडियो को देख कर किसी दवा का उपयोग करते है और आपको कोई side effect होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी. Glycizer M. 140 Tablet PR belongs to a category of medicines known as anti-diabetic drugs. यह दो दवाओं का एक combination है जिसका उपयोग वयसकों में type 2 diabetes mellitus के इलाज के लिए किया जाता है. यह diabetes के लोगों में blood sugar के स्तर को नियंत्रित करने में मदद करता है. Glycizer M. 140 Tablet PR should be taken with food. अधिक्तम लाव प्राप्त करने के लिए इसे हर रोज एक नियमित रूप से एक ही समय पर लें. आपका डॉक्टर यह निर्नय लेगा कि आपके लिए कौन सी खुराक सबसे अच्छी है और यह समय समय पर बदल सकती है इस अनुसार कि यह आपके खून में शुगर के स्तर के अनुसार कैसे काम कर रही है. अगर आप अच्छा महसूस कर रही है यह आपके बलड शुगर का स्तर नियंत्रित है तो भी इस दवा का सेवन करते रहें. अगर आप इसे डॉक्टर से परामर्ष किये बिना लेना बंद करते हैं तो आपके बलड शुगर का स्तर बढ़ सकता है और आपको किड्नी का नुकसान, अंधापन, नसों से संबंधित समस्याएं और अंगों को खोने का जोखिम रहता है. याद रखे कि यह दवा, इलाज का केवल एक हिस्सा है जिसमें आपके डॉक्टर द्वारा दी गई सलाह के अनुसार, स्वस्थाहार और नियमित व्यायाम भी शामिल होना चाहिए. आपकी जीवनशेली डाइबेटीज को नियंतरत करने में एक बड़ी भूमिका निभाती है. The most common side effect of Glycisa M140 tablet PR is low blood glucose levels, यानी की hypoglycemia. सुनिश्चित करें कि आप low blood glucose level के लक्षणों जैसे कि पसीना आना, चक्कर आना, सिर्दर्द और कपकपी को पहचानते हैं और इससे निपटना जानते हैं. इसकी रोक्थाम के लिए हमेशा नियमित रूप से भोजन करना और glucose का तेजी से काम करने वाला स्रोथ जैसे कि शुगर वाले खादे पदार्थ या फलों का जूस अपने साथ रखना जरूरी है. शराब पीने से आपका ब्लड शुगर के स्तर में कमी का जोखिम भी बढ़ सकता है और इसलिए इससे बचना चाहिए. Other side effects that may be seen on taking this medicine include taste changes, nausea, diarrhea, stomach pain, headache, and upper respiratory tract infection. इस दवा से कुछ लोगों का वजन बढ़ सकता है. इस दवा को लेने से पहले. अगर आपको कभी हिरदे रोग था तो अपने डॉक्टर को बताएं. ये उप्यूक नहीं हो सकता है. गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को इसे लेने से पहले डॉक्टर से भी परामर्श करना चाहिए. आपके ब्लड शुगर लेवल की नियमित रूप से जाँच होनी चाहिए और आपके डॉक्टर आपके ब्लड सेल काउंट और लिव फंक्शन की निगरानी के लिए ब्लड टेस्ट की सलाह भी दे सकते हैं. विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद. अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें. और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें. और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें. धन्यवाद.